हमारे दूज में सो अभाईगों के बीच दस माताएं बहने रहते हैं लोग कुछ बोले अलूल जलूल तो उसका मैं कोई बात ने कर सकता हूं बच्टी है जानकारी नहीं है बाद मैं समझ जाए नमस्कार लाईब सिटीज देख रहे हैं आप और मैं हूँ राजेश भारतीय जन्ता पार्टी का आज जमुई में का एक कारजकरम था पार्टी के नेता और बिहार सरकार के मंतरी खनन मंत्री जनक राम मंच पर मौजूद थे कारजकरम चल रहा था कारजकरम था परधान मंत्री गरीब कल्यान अन्ययोजना इसके तहत गरीबों को अनाज वित्रित किया जाना था, अनाज वित्रित भी किया गया, लेकिन बड़ी बात एक यहां पर यह हो गई कि जिला मोर्चा महिला मोर्चा भाजपा जिला महिला मोर्चा की जो अध्यक्ष है साधना सिंग उन्होंने कई गंभीर आरोप भी मंचपर मंत्री के सामने लगा दिये हैं उनका आरोप था कि महिलाओं को सम्मान नहीं दिया जा रहा है सम्मान नहीं मिल रहा है भाजपा में जबकि भाजपा अनुसासित पार्टी कहलाती है और यहां पर अनुसासन यह अनुसासन देखने को नहीं मिला देखिए क्या कुछ कह रही है साधना सिंग और उसके बाद हम हमारे गूच में सो अभायों के बीच दस माताइं बहने रहते हैं, वो भी सबसे पीछे लाकर बैठे हैं, तो यह दुरुभाग यहा है, क्योंकि यह अंध्य पाध्या बाला संस्कार हमारी में ना है और ना दहे, इस थामी को हम अपने में बजले, यही दिवेदन है आप सभ दिया जा रहा है, मानि यह प्रधान मंतरी नरिंद भाई मोजी के काज काल में, यह कार्ज करम में आज बद जो जैसा की महिला मोचा की तो सबको सम्मान दिये हैं, अनुसास अब जिनकों लगे की अनुसासन नहीं है, अगर जिला ध्यक्ट में 30 साल से हूँ, जिला पर अब हूँ, भारतिये जनता पाटी में 30 साल से काम कर रहा हूँ, अनुसासन क्या होता है, नहीं होता है, मुझे पता है, अब लोग कुछ बोलें, अलूल जलूल तो उसका मैं कोई बात ने कर सकता हूँ, अब बोल रही है, आपके काज करम में बोल रही है, अब बोलने जाएगी, अनुसासन क्या है, संगठन क्या है? भाजपा के मंतरी के सामने, भाजपा के जो जिला के पूरे अधिकारी थे, उनके सामने ये गंभीर आरूप लगाए हैं, देखते रहे हैं, अगर आप तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लें, फेस्बुक पर अगर आप वीडियो को देख रहे हैं, तो पेज को जरूर लाइक कर दें, धन्यवादा.